नमस्कार दोस्तों, लर्न History में आपका स्वागत है। उज्जैन के सूबेदार श्रीमंत राणोजी shinde ने उत्तर भारत में मराठा साम्राज्य के विस्तार में बड़ी भूमिका निभाई थी। उनके मृत्यु के पश्चात उनके पद चिन्हों पर चलते हुए उनके ज्येष्ठ पुत्र jayappa shinde ने मराठा साम्राज्य का विस्तार शुरू किया। जयप्पा दादा एक उत्तम कोटि के योद्धा थे। उन्होंने अपने तलवार के बल पर निजाम, अफगान, पठान, मुगल, रोहिले सभी को पराजय का स्वाद चखाया था। समय के साथ jayappa shinde उत्तर भारत में एक महाशक्ति बनकर उभर चुके थे। उनका कीर्ति और यश बढ़ता ही गया। सन 1755 में जोधपुर में राजगद्दी के लिए राम सिंह और विजय सिंह के बीच विवाद पैदा हुआ। राम सिंह का पक्ष न्यायपूर्ण था, पर विजय सिंह ने शक्ति के बल पर राजगद्दी हड़प लिया था। राम सिंह ने जयप्पा दादा से मदद मांगी। नागौर से चार कोस आगे marwar और मराठा सेना के मध्य युद्ध हुआ। श्रीमंत jayappa shinde के कुशल नेतृत्व में मराठाओं ने विजय प्राप्त किया। विजय सिंह बची हुई सेना लेकर नागौर भाग गया। जयप्पा दादा ने नागौर को घेर लिया। लंबे चले युद्ध से विजय सिंह को काफी नुकसान पहुंच रहा था। उसने जयप्पा को षड्यंत्र से मारने की योजना बनाई। जयप्पा दादा बड़े दानवीर थे। वे हमेशा गरीबों को अन्न व कुछ मुद्राएं दान करते थे। इसी का फायदा विजय सिंह ने उठाया। उसने अपने दो सैनिकों को भिखारियों के वेश में जयप्पा के पास भेज दिया। जयप्पा दादा उस समय तालाब में स्नान कर रहे थे। जैसे ही वे तालाब से स्नान करके बाहर निकले, भिखारी के वेश में आए दोनों सैनिक उन पर टूट पड़े। जयप्पा दादा अपने आप को संभाल पाते इससे पहले ही उन दोनों ने जयप्पा पर प्राणघातक हमला कर दिए। कटार से उनके छाती और पेट पर कई वार किए। बुरी तरह घायल होने की वजह से उनकी मृत्यु हो गई। jayappa shinde के असमय मृत्यु से मराठा साम्राज्य को बड़ा नुकसान हुआ। मराठा साम्राज्य का एक उम्दा सेनापति यूं ही मारा गया। भारत मां का एक वीर सपूत धोखे से मारा गया। jayappa shinde ने आजीवन देश हित में काम किया था। देश को आक्रमणकारियों से बचाने के लिए उन्होंने कई बार अपना खून बहाया, लेकिन ये दुर्भाग्य था कि ऐसे महान योद्धा का अंत धोखे और षड्यंत्र की वजह से हुआ।